आपली बस की परिवहन व्यवस्था एवं सुचारू संचालन के लिए मनपा ने डिम्स कंपनी के साथ समझौता किया था। समझौते में कंपनी पर कई तरह की शर्तें लागू की गई थी, जिसमें बसों का औचक निरीक्षण करने वाले चेकर्स को पच्चीस हजार रूपए प्रति माह का वेतन देने की भी शर्त थी, किंतु कंपनी की ओर से चेकर्स को केवल आठ हजार रूपए का भुगतान किया जा रहा है। कंपनी की मनमानी पर अंकुश लगाने के उद्देश्य से समझौते के दस्तावेज खंगाले गए, जिसमें समझौते के दस्तावेजों से इसके कागज गायब होने का गंभीर आरोप परिवहन समिति सभापति बाला बोरकर ने लगाया। उन्होंने कहा कि दस्तावेज तैयार करने वाली डीआरए कंपनी से संपर्क किया गया है, जिनसे समझौते के दस्तावेज प्राप्त किए जा रहे हैं। बोरकर ने कहा कि corona काल में अप्रैल से जून तक केवल 60 बसों का संचालन होता था। जुलाई से सितंबर तक पुनः 30 बसें बढ़ाई गई। कम बसों का संचालन होने से कर्मचारियों की आवश्यकता भी कम रही। इसके बाद भी डिम्स कंपनी की ओर से एक करोड़ पंद्रह लाख का बिल भेजकर भुगतान की मांग की गई है। अप्रैल के लिए उनब्बे लाख, मई के लिए चौरानवे लाख और जून के लिए इक्यानवे लाख रुपए की डिमांड की गई थी। अनाप शनाप बिल होने से मनपा प्रशासन ने इसे वापस भेज दिया, जिसके बाद कंपनी ने अठारह प्रतिशत जीएसटी के साथ अप्रैल माह के छिहत्तर लाख, मई के अस्सी लाख, जून के इकहत्तर लाख, जुलाई के सतहत्तर लाख, अगस्त के अठहत्तर लाख और सितंबर के उनासी लाख का बिल भेजा। उन्होंने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि सुधारित बिल को भी प्रशासन की ओर से वापस भेज दिया गया, जिसके बाद कंपनी ने अप्रैल के बासठ लाख, मई के सैंसठ लाख, जून के तिरसठ लाख, जुलाई के चौसठ लाख, अगस्त के चौसठ लाख और सितंबर के पैंसठ लाख डिमांड कर बिल दिया गया। बोरकर ने कहा कि corona काल में कंपनी ने 10 जोन में 10 कर्मचारी लगाए, 4 डिपो में कार्यरत थे, 5 कर्मचारी बिलिंग काउंटर पर थे। इसके अलावा दिल्ली में बैठकर 8 लोग कंपनी का काम संभाल रहे हैं। इन्हें प्रत्येक को अस्सी हजार और नब्बे हजार का वेतन दिया जा रहा है। अतः बिल का भुगतान नहीं होने की जानकारी दी।
nagpur महानगरपालिकेचे इलेक्ट्रिक बसचं टेंडर झालं. टेंडर झाल्यानंतर समितीनं मंजूर केलं. समितीनं मंजूर केल्यानंतर आपले तुकाराम मुंढे जे आयुक्त होते त्यांच्याकडे निगोशिएशन झालं. त्र्याहत्तर रुपये रेट आला होता. तुकाराम मुंढे यांनी तो रेट करून ते तो निगोशिएशन करून सहासष्ट रुपयावर आणला. सहासष्ट रुपयाला आणल्यानंतर फाईल समितीमध्ये आली. समितीमध्ये टेंडरला मंजुरी देण्यात आली. वर्कऑर्डर झालं, ॲग्रीमेंट झालं, सगळं काही झालं. शासनाने सेंट्रल गव्हर्नमेंटचे साडेतीन कोटी ही महानगरपालिकेला आले. महानगरपालिकेला आल्यानंतर महानगरपालिकेला आल्यानंतर आता जे नवीन आयुक्त आले ते म्हणतात की त्या त्या टेंडरमध्ये अजून रेट कमी करायचे आहे. म्हणजे याचा मतलब तो जो प्रोजेक्ट आहे याला लंबा करायच्या दृष्टिकोनातून असं मला असं वाटून राहिलं आहे.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।